गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अगर आप क्लास फाइव में पढ़ते हैं, कक्षा पाँच में पढ़ते हैं और आपने एक विद्या ज्ञान प्रवेश परीक्षा का फॉर्म भरा है तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं कक्षा छः प्रवेश परीक्षा के लिए, क्योंकि आज आप सबका पेपर होने वाला है। तो यहाँ पर एक छात्र का मुझे प्रवेश पत्र मिल चुका है और आपको मैं प्रवेश पत्र से संबंधित जानकारी दे देता हूँ कि आपको पेपर में क्या क्या लेकर जाना है और क्या क्या नहीं लेकर जाना है। ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो फिर आप इस वीडियो को पूरा देखें और आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पर स्टूडेंट आप देख सकते हैं विद्याज्ञान स्कूल, तो ये विद्याज्ञान स्कूल का पेपर है और ये तेईस चौबीस प्रारंभिक प्रवेश परीक्षा कक्षा छः प्रवेश परीक्षा हेतु। तो यहाँ पर ये एक बालक का ये जो कि प्रवेश पत्र है। तो आपका यहाँ पे अनुक्रमांक दिया है, अनुक्रमांक दिया है बी इक्यावन और तेरह और सत्ताईस दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप इसको समझ लीजिए, यही आपका मेन चीज़ है, ये आपका रोल नंबर है। जब आप इस रोल नंबर को आप वहाँ पर गेट पे देखेंगे, गेट कर पर देख करके आप अपना कमरा नंबर सब कुछ समझ लेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर ये विद्या ज्ञान का पेपर है, आप तो को मालूम हो गया। और आपको परीक्षा में <clears throat> प्रयुक्त उत्तर पत्रक ओ एम आर सीट, एक आपको ओ एम आर सीट मिलेगा। आपको ओ एम आर सीट मालूम ही होगा कि कैसा रहता है, एक रेड कलर का रहेगा, उसी में आपको भरना रहेगा। आपका अपना अनुक्रमांक क्रमांक अपना भर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर सब कुछ आपको समझ में आ चुका है इधर। और इसके बाद इसके पीछे देख लेते हैं, पीछे भी बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण निर्देश, तो जो आपको महत्वपूर्ण बातें हैं वो सब आपको बताया गया है यहाँ पर। आप इस पर पीछे जो प्रवेश पत्र में लिखा है उसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद करिएगा काम, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब लिखा क्या है, विद्याज्ञान प्रवेश परीक्षा हेतु परीक्षार्थी को केवल एक ही अवसर प्राप्त होता है। तो मतलब परीक्षा प्रवेश पत्र के लिए आपको केवल एक ही अवसर जो है कि प्राप्त होता है। और परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष में परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष में अपनी पहचान हेतु अपने साथ अपना मूल प्रवेश पत्र खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में जमा आवेदन पत्र की छाया प्रति फोटो फोटोयुक्त राज्य की पहचान पत्र अथवा आधार कार्ड की छाया प्रति तथा क्लिप बोर्ड, दस्ती, तख्ती पट्टी और नीले काले पॉइंट पेन। तो ये जो लिखा है मैं आपको समझा दे रहा हूँ अच्छे शब्दों में। तो आपको देखिए क्या लेकर जाना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो आपको एक पेन लेकर जाना है, बॉल पेन, मतलब आपका पेन जेल नहीं होना चाहिए, ठीक है। बॉल पेन का मतलब जेल क्या होता है ना कि जेल आप इस साइड लिखेंगे तो उस साइड भी कापी के छप जाता है, तो इसलिए आपको बॉल पेन का प्रयोग करना है। बॉल पेन आपको लेकर जाना है। फिर आपको ओ एम आर सीट पत्रिका में भरने के लिए काला नीला पेन ले लेंगे अपना, हो सके तो आप इंची भी ले सकते हैं, इंची का वैसे आवश्यकता नहीं पड़ती है, आपका इच्छा करे तो ले सकते हैं। और अपना आधार कार्ड और ये प्रवेश पत्र जो अभी हम दिखा रहे हैं आपको, ये प्रवेश पत्र भी आपको ले जाना बहुत आवश्यक है, ठीक है। तो आप इसमें जब चौथा नंबर, अब तीसरा को पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा है परीक्षार्थी को निर्धारित परीक्षा केंद्र पर दिन निर्धारित समय एक घंटे पहले पहुँचना आवश्यक है। कोरोना से सुरक्षा संबंधित कार्यकर्ता तथा मास्क पहनना आवश्यक है, तो आप मास्क भी पहन सकते हैं। और एक घंटे पहले पहुँचे तो आपके लिए उचित होगा, क्योंकि आप लेट हो जाएंगे तो फिर आप अपना रोल नंबर और कहाँ आपको बैठना है ये सब आप पता नहीं कर पाएंगे, ठीक है।
और चौथे में क्या दिया है, परीक्षार्थी परीक्षार्थी द्वारा प्रवेश पत्र पीछे बिंदु पाँच, बिंदु संख्या पाँच के उत्तर पत्रक में ओ एम आर सीट क्रमांक परीक्षार्थी कक्ष स्वयं भरना आवश्यक है। तो आप अपना ये सब भर लीजिएगा स्वयं से, ठीक है। और उत्तर मात्रक O M R sheet number सहायता से प्रारंभिक शिक्षा के परीक्षण विज्ञा विद्या ज्ञान वेबसाइट से ज्ञात करें। तो अपना रोल नंबर जैसे ज्ञात करना है तो विद्या ज्ञान यहाँ पर यहाँ पे लिखा है ना, विद्या ज्ञान वेबसाइट से ज्ञात कर सकते हैं। तो आप अपना बाद में रोल नंबर जो आता है वो आप इस वेबसाइट से पता कर सकते हैं, ठीक है। और पांचवा दिया है उत्तर प्रदेश में कक्षा तीन चार पाँच के पाठ्यक्रम भाषा हिंदी गणित अभिरुचि के लिए विद्यार्थी के ज्ञान समझ की परीक्षण किया जाता है। और अब यहाँ पे छठा दिया है, परीक्षार्थी को परीक्षा के दौरान उत्तर देते हुए उत्तर पत्रक ओ एम आर सीट दिया जाएगा, जिनका मूल्यांकन कंप्यूटर द्वारा किया जाएगा। अतः उत्तर पत्रक ओ एम आर सीट को भरते समय निम्न विधियों का ध्यान दें। पहला, परीक्षार्थी को अनुक्रमांक नाम, पिता अभिभावक का नाम, उत्तर पत्रक निर्धारित बॉक्सों को बॉक्सों में केवल अंग्रेजी के बड़े अक्षर, कैपिटल लेटर, तो कैपिटल लेटर आपको मालूम है, कैपिटल लेटर में सब सावधानीपूर्वक अंकित करें। परीक्षार्थी सुनिश्चित करें कि उत्तर पत्रक को मोड़ा न जाए, ठीक है, और उस पर कोई अन्य निशान भी न लगाएं तथा किसी प्रकार का कक्षा कार्य न करें। कक्षा कार्य प्रश्न पत्र अंतिम पृष्ठ पर किया जा सकता है। तो आपको जो उत्तर पत्रक मिलेगा उसमें आपको कक्षा कार्य, मतलब जैसे अभी ये सब पहला दूसरा प्रश्न आपको दिया रहेगा तो पहले आपको खींचना या लिखना कुछ भी नहीं करना है। आपको जो मिलेगा वो M O M R sheet, जैसे आपको मान लीजिए ऐसा एक सील करके मिल जाता है पेपर, तो आपको इसके अंदर नहीं खींचना है। जैसे यहाँ पर एक नवोदय विद्यालय का मान लो है, तो यहाँ पर इसके अंदर आपको टिक नहीं करना है, इसमें कुछ खींचना नहीं है जो आपको एम आर सीट में मिलेगा। उसके आप पीछे यहाँ पर इधर देखिए, इसके पीछे देखिए यहाँ पे दिया रहता है ना सील, यहाँ पे इसके पीछे आप खींच सकते हैं। कच्चे कार्य के लिए यहाँ पे लिखा रहेगा, आप इसके पीछे जो खींचने की इच्छा करेगा, अपना जोड़ना घटाना इसके पीछे करेंगे, ना कि उसके आगे या फिर बीच में, ठीक है। तो ये सब आप इन बातों का ध्यान दें। यहाँ पर डी में भी वही सब लिखा है, यहाँ पर लिखा है गलत विधि, गलत विधि, गलत विधि, गलत विधि, सही विधि। तो मतलब जो आपका है वो ये वाला होगा, ठीक। तो इस तरीके से आपको भरना है। जैसे आपको ए बी सी डी यहाँ पे करके दिया, तो जो आपका ऑप्शन सही रहेगा उस हिसाब से आप अपने ओ एम आर सीट में ऐसे काला करेंगे, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आ गया। और प्रश्न नंबर यहाँ पे ये सातवां जो दिया है, ये सब भी आप अच्छे से पढ़ लीजिए। यदि आप अभ्यर्थी प्रारंभिक मुख्य परीक्षा सफल होता है तो विद्याज्ञान प्रवेश परीक्षा, भौतिक सत्यापन परिषद, संवाद चिकित्सा परीक्षा में उत्तीर्ण होना आवश्यक है, तो ये आपको करना है। और आठवां, भरे गए आवेदन पत्र की छाया प्रति तथा उस इस प्रवेश पत्र विद्याज्ञान प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम आने तक अपने पास सुरक्षित रखें। तो ये आपको प्रवेश पत्र आपको सुरक्षित रखना है जब तक आपको इस प्रवेश परीक्षा की ये उत्तीर्ण होने का कुछ आपको मिले ना नोटिफिकेशन, तब तक आपको इसको अपने पास संभाल के रखना है प्रवेश पत्र को, ठीक है। तो ये आपको इसको फेंकना नहीं है, पेपर हो जाता है तो आप इसको संभाल कर अच्छे से रख दें। तो स्टूडेंट आई होप कि आपको ये सब सारे कुछ समझ में आ चुके होंगे। तो आप पेपर अच्छे से दीजिए और अपना नंबर अच्छा से लाइए और अपने माता पिता का नाम रोशन कीजिए। तो स्टूडेंट चलिए मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, और अच्छा से तैयारी कीजिए, ठीक है। चलिए गुड बाय।